सब्सक्राइब करें देखिए अभी ये कोविट के समय में ओफिशल टूर प्रोग्रम रखना ठीक नहीं है क्योंकि इतना ओफिशल मुव्मेंट होगा और आना जाना होगा तो फिर कोविट स्प्रेड होता है इसलिए जो भी है जो फ्रॉंट लैंड वरियर्स है डॉक्टर्स, मेडिकल टीम, सेक इतना गर्स लेकर की बॉडर एरिया तक क्राइसिस होने नहीं दिया लगातर हम संपर्ग में था मुख्यमंत्री जी के साथ दीशी के साथ पार्टी वर्कर सब के साथ और अभी लगबग एक साल तीन महिने हो गए और अरुणाचल में किसी चीज का क्राइसिस होने नहीं द कि और जैसे लाइट इलेक्रिसिती होते हैं आपका टेलिफॉन लाइन होते हैं पानी होते हैं सारा चीज के विवस्ता करना पड़ता है तो और बाकी जो एमर्जेसी सामान जो होते हैं मेडिकल का आज भी हम वो सुब लेके आए हैं और क्योंकि मैं आयूस मलत्री भी हूँ तो आयूस का भी काफी हम आगे देख रहे हैं कि क्या कर सकते हैं आज आयूस का सामान खास करके आयूस 64 जिससे एक माइल्ड मॉडरेट और एसिंटोमेटिक जितना भी केसे से उसके लिए जो ट्रीटमेंट होता है सबसे एफेक्टिव ट्रीटमेंट अभी जो देश में हम हैं कि कि हुँज़ना के हेल्फ डिपार्टमेंट के माधियम से हम डिर्टिक में इसका बढ़वारे पर करेंगे क्योंकि कुछ-कुछ मेडिकल समooky है वो पार्टी अर्टी वर्कर्स के हाथ से दिस्ट्रीवू नहीं कर सकते हो टेकनिकल है तो हो हेल्थ वो वर्कर्स है और म हम लोग उसको distribute करेंगे तिरन जी आप हमारा member of parliament के आलावा हमारा देश के नेता भी है तो काफी लोग हमारा अभी भी confusion में है कि कोविट का कैसा चलेगा वोगे तो लोगों को आपकी इस तरह से संभूधित करेंगे कि देखें कोविट का जो काफी group of ministers होते हैं हम लोग चर्चा करते हैं daily का daily prime minister review लेते हैं जो chief ministers के साथ experts के साथ review में लेता है अलग minister के साथ अलग से review लेते रहते हैं तो हम लोग vaccination को लेकर के इस वक्त बहुत priority दे रहे हैं और जैसे प्रदानमंदीच ने गोशना किया दीपावली तक free चावल और जो basic ration items है हर नीदी परसन जो भी ज़रुरत मन है वो तक पहुंचना चाहिए और December तक universally सब को vaccination free of course कराने का ये बहुत मामूली announcement नहीं है आप लोग मालम है economy down है सारा दुनिया का economy down है कमा ही नहीं हो रहे है जो economy down होता है तो आप revenue कम होता है और revenue कम होता है तो खर्चा करने के लिए पैसा नहीं होता है तो ऐसा समय में जब पूरा दुनिया का economy down है भारत का भी down है ऐसा समय में 80 करोर से भी जादा लोगों को free में चाहूल बाटना बाकी समान बाटना free vaccination करना ये दुनिया का सबसे बड़ा free चीज देने का कारिक्राम का record है तो मैं मानता हूँ कि difficult समय में भी प्रदान मंत्री जी ने एक ऐसा तरीका निकला है जिससे जुगर करके कही से कुछ मैनेस करके भी लोगों को सुभीदा पहुँचा है उनके मंत्री मंदल का साती होने के नाते हैं मुझे घर्व है कि बहुत difficult समय में प्राइम मिनिस्टर देश को सेवा कर रहे हैं और हम लोगों का काम है कि ये जो प्राइम मिनिस्टर एनौस किया ये लोगों तो पहुँचना चाहिए लोगों तो अगर benefit नहीं पहुचेंगे तो सरकारी कारेकरम का कोई मतलब नहीं होता है इसलिए जो भी सरकार का कारेकरम है लोगों तो benefit मिलना बहुत ज़रूरी है इसके लिए मैं आज अभी secretary जा रहा हूँ तो यहां health department के team और या के health मंतरी प्रिंस्पर सेकेटरी सब के साथ मिल करके जो सामान लाए हैं उसका डिस्ट्रिबिशन हैनोबर भी करेंगे आज थैंक यह